इलेक्ट्रिक कार्स की डिमांड देश में काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है, जिसकी वजह है इलेक्ट्रिक कारों को मिलने वाली लंबी रेंज और हाईटेक फीचर्स। मौजूदा रेंज में टाटा मोटर्स, महिंद्रा, हुंडई मोटर्स जैसी कंपनियों की कार सबसे ज़्यादा संख्या में मिलती है। इलेक्ट्रिक कार कंपेयर में आज हम बात कर रहे हैं टाटा मोटर्स की नेक्सॉन ईवी मैक्स और महिंद्रा की XUV 400 के बारे में, जो इस सेगमेंट की हॉट टॉपिक बनी हुई है। अगर आप जानना चाहते हैं कि tata nexon ev max और mahindra XUV 400 में कौन है ज़्यादा बेहतर, तो यहाँ जान लीजिए इन दोनों इलेक्ट्रिक कारों की कीमत, बैटरी, रेंज और फीचर्स की पूरी detail. Mahindra XUV 400 में उनतालीस पॉइंट चार किलोवाट क्षमता वाला बैटरी लगाया गया है। यह बैटरी एक सौ सैंतालीस बीएचपी की पावर और 300 एनएम का पीक टॉर्क जनरेट करता है। tata nexon ev max में 40.5 किलोवाट आवर क्षमता वाला बैटरी पैक दिया गया है, जो कि एक सौ तिरालीस पीएस की पावर और 250 एनएम का पीक टॉर्क जनरेट करता है। mahindra XUV 400 की रेंज को लेकर कंपनी दावा करती है कि यह कार सिंगल चार्ज में चार सौ छप्पन किलोमीटर की ड्राइविंग रेंज देती है, जबकि नेक्सॉन ईवी मैक्स की रेंज को लेकर टाटा मोटर्स का दावा है कि ये एसयूवी चार सौ सैंतीस किलोमीटर की ड्राइविंग रेंज मिलती है। रेंज को लेकर किया गया दोनों कंपनियों का दावा ए आर ए आई द्वारा प्रमाणित है। स्पीड को लेकर महिंद्रा का दावा है कि XUV 400 8.3 second में 0 से 100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार हासिल कर सकती है, जिसके साथ 150 किलोमीटर की टॉप स्पीड मिलती है। दूसरी तरफ टाटा मोटर्स का दावा है कि नेक्सॉन ईवी मैक्स 9 सेकंड में 0 से 100 किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड पकड़ सकती है, जिसके साथ 140 किलोमीटर प्रति घंटा की टॉप स्पीड का दावा किया गया है। mahindra XUV 400 ev में कंपनी ने dual zone climate control, electric sunroof, smart bath, smartphone connectivity, rain sensing wiper, 17 inch के अलॉय व्हील जैसे 60 से ज्यादा फीचर्स को दिया गया है। तो tata nexon ev max में 7 इंच का touch screen infotainment system, single pane sunroof, air purifier, wireless phone charger, ventilated seats, cruise control, electric parking brake जैसे फीचर्स को दिया गया है। mahindra XUV 400 ev की कीमत के बारे में कंपनी ने अभी कोई आधिकारिक घोषणा नहीं की है, जनवरी 2023 में करेगी। जबकि tata nexon ev max की शुरुआती कीमत 18.34 लाख रुपए है, जो टॉप वेरिएंट में 20.4 लाख रुपए हो जाती है। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें। धन्यवाद।